वेल्कम टू जीरो से जीनियस तक आज के इस वीडियो में हम आपके लिए लेक के आये हैं हिस्ट्री के बाड़ा ऐसे चुनिंदा सवालों को जो कि अक्सर आपके एक्जाम्स में पूछे जाते हैं तो चले वीडियो की शुरुआत करते हैं हमारे पहले क्वेशन के साथ पहले क्वेशन में पूछा जा रहा है विद्वा पूनर विवा कानून कब बना आपके ओप्शन से 1853 में 1856 में 1863 में या फिर 1865 में सही जवाब सिलेक करने के लिए 5 सेकिंड का समय दिया जा रहा है जो की शुरू होता है अब विद्वा पूनर विवा कानून कब बना तो आपको बता दे विद्वा पूनर विवा कानून बना था 1856 में आप्शन नमबर भी इसका सही जवाब है क्वेशन नमबर दो है अंग्रेजों ने फूद डालो और शाशन करो की नीती कब अपनाई अप्शन से 1877 के बाद ध्यान है यहां पे होगा के बाद में बाद नहीं होगा अप्शन नमबर भी 1833 के बाद अप्शन नमबर C 1858 के बाद या फिर अप्शन नमबर D 1799 के बाद अंग्रेजियों ने फूट डालो और साशन करो की नीती कब अपनाई तो सही जवाब है आप्शन नमबर C 1858 के बाद और ये लौट करजन के साशन काल में हुआ था और लौट करजन ने ही इस नीती को पहली बार अपनाया क्वेशन नमबर 3 है आर्य भारत में कहां से आय थे आर्य भारत में कहां से आय थे पस्चिम एशिया से पूर्वे एशिया से केंद्रिया एशिया से या फिर दक्षिन एशिया से भारत में आर्य कहां से आय थे तो वो आय थे केंद्रिया एशिया से क्वेशन नमबर चार है किस अवधी में रमायन एवन महाभारत की रचना हुई थी काफी इंपॉर्टन्ट क्वेशन है ये और उतना ही इजी सिंदु घाटी अवधी में रवित अवधी में वेदिक अवधी में या फिर आर्य अवधी में सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नमबर डी आर्य अवधी में रमायन एवन महाभारत की रचना हुई थी क्वेशन नमबर पांच है गुप्त समाज की स्थापना किसने की थी ये क्वेशन काफी बार पूछा जाता है इसके ऑप्शन से हर्श वर्धन चंद्र गुप्त समंद्र गुप्त या फिर ब्रहय गुप्त सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नमबर बी चंद्र गुप्त गुप्त समाज की स्थापना किसने की थी तो गुप्त समाज की स्थापना की थी चंद्र गुप्त ना क्वेशन नमबर छे हैं वर्ष पंद्रह सो चब्बीस इसबी में लड़ी गई पानी पत की पहली लराई में बाबर से कौन पराजित हुआ था ओप्शन से मुहम्मद बिन तुगलक, अलाओ दिन खिलजी, इब्राहिम लोदी या फिर शेर्शा सूरी सही जवाब है ओप्शन नमबर सी इब्राहिम लोदी Q7 है, किस यूद से भारत में मुगल राजि की नियूफ पड़ी थी? किस यूद्ध से भारत में मुगल राजी की नियूफ पड़ी थी Option number A, ताली कोटा का यूद Option number B, पानी पत का प्रथम यूद Option number C, हल्दी घाटी का यूद या फिर Option number D, पलासी का यूद इस क्वेशन का सही जवाब है Option number B, पानी पत का प्रथम यूद और पानी पत का प्रथम यूद हुआ था 1526 इस भी में और इसे यूद के दौरान भारत में जो है वो मुगल राजी की नियूफ पड़ी थी अगला क्वेशन है हरपस सभ्यता की खोज किस ने की थी दयाराम सहानी, राखल दास बैनर जी, एम एम वत्स या अन्य यानि की इन में से कोई नहीं हरपस सभ्यता की खोज किस ने की थी काफी easy question है वापस से सही जवाब हो जाएगा option number A दयाराम सहानी दयाराम सहानी ने हरपस अभ्यता की खोज की थी दसवा question वो शाशक कौन था जिसने एक सच्चे जैन मुनी की तरह उपुवास करके अपना शरीर त्याग दिया options है बिंदुसाल अशोग चंद्रगुप्त मौर्या या फिर अर्ण्या important question है सही जवाब हो जाएगा option number C चंद्रगुप्त मौर्या अगला question है निम्न में से किस ने सोम प्रकाश नामक समच्चार पत्र शुरू किया options है दयानंद सरस्वती इश्वर चंद्र विद्यासागर राम मोहन राय या फिर इन में से कोई नहीं निम्न में से किस ने सोम प्रकाश नामक समच्चार पत्र शुरू किया तो सही जवाब है option number B इश्वर चंद्र विद्यासागर अगला question है पानी पत की दूसरी लड़ाई किनके बीच हुई थी वेरम खान और हेमू अकवर और मिर्जा हकीम अकवर और वेरम खान या फिर अकवर और राना प्रताप पानी पत की दूसरी लड़ाई किनके बीच हुई थी तो सही जवाब हो जाएगा option number A वेरम खान और हेमू आज की Q4U में आपके लिए question है मुगलकाल में 100 प्रथम किस शहर में अंग्रेजों ने अपने करखाने स्थापित किये मुगलकाल में 100 प्रथम किस शहर में अंग्रेजों ने अपने करखाने स्थापित किये मदरास, कलकत्ता, मुंबई या फिर सूरत अगर आपको सही जवाब पता है तो कमेंट सेक्शन में अपना कमेंट करना ना बूलेया तब तक के लिए अच्छे से पढ़िए फिर मिलते हैं नए वीडियो में नए questions के साथ Thank you